आज मैं आप सभी को WhatsApp की एक ऐसी जुगाड़ बताऊंगा जिससे आप किसी के भी मैसेज को रीड कर सकते हो और सामने वाले बंदे को पता तक भी नहीं चलेगा। यहाँ तक कि आपका last seen update भी नहीं होगा, आपको अपने WhatsApp को ओपन भी नहीं करना है, आपको अपने WhatsApp पर ऑनलाइन भी नहीं जाना है, यहाँ तक कि आपको कोई भी एप्लीकेशन भी नहीं इंस्टॉल करना है, WhatsApp के अंदर read receipt के ऑप्शन को भी बंद नहीं करना है, फिर भी आप अपने WhatsApp पे आने वाले सभी मैसेजेस को रीड कर सकते हो, वो भी ऑफलाइन होकर। ऑफलाइन मतलब किसी को भी पता नहीं चलेगा और आप उसके मैसेज को रीड भी कर लोगे। तो है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग और मज़ेदार जुगाड़। तो अगर आप इस जुगाड़, इस ट्रिक के बारे में जानना चाहते हैं तो यार सबसे पहले तो इस वीडियो को एक लाइक कर दो यार, क्योंकि आपके लिए हम ऐसे ही मज़ेदार ट्रिक लाते रहते हैं। यहाँ पे मैंने इस मैसेज को सेलेक्ट करा। सेलेक्ट करने के बाद इसे मैंने अपने दूसरे WhatsApp के अंदर मैं इसे फॉरवर्ड कर देता हूँ। ये देखिए मैंने सेलेक्ट किया, इस मैसेज को सेंड कर दिया। ये देख सकते हैं कितना लंबा मैसेज है और यहाँ पे मेरे दूसरे WhatsApp में ये मैसेज आ गया। यहाँ पे देख सकते हैं नोटिफिकेशन में आ गया, लेकिन नोटिफिकेशन में भी मेरा पूरा मैसेज रीड नहीं हो पा रहा है। यहाँ पे कुछ मैसेज मेरा हाइड हो गया। तो अगर आपको इसे रीड करना होगा तो आपको अपना whatsapp open करना होगा। लेकिन मैंने आप सभी को क्या बताया था कि आपको अपना whatsapp open तक नहीं करना है, फिर भी आप इस मैसेज को रीड कर सकते हैं। तो अभी आप इस मैसेज को ऐसे ही छोड़ दीजिए और जो मैं आप सभी को जुगाड़ बताता हूं, जो ट्रिक बताता हूं, उसे आप ध्यान से फॉलो कीजिए। अब आपको अपने होम स्क्रीन पे लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन खुल जाएंगे। अब आपको करना क्या है, आपको क्लिक करना है विजिट पे। विजिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे आ जाना है और WhatsApp के सेक्शन में आपको एक ऑप्शन दिखेगा फोर बाई टू, इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और सेलेक्ट करने के बाद आपको अपने होम स्क्रीन पे लाकर छोड़ देना है। छोड़ने के बाद आप इस पे एक बार क्लिक कीजिए तो ये यहाँ पे इसका साइज बढ़ाने का ऑप्शन आपको दे देगा। तो अब आप इसका साइज को बढ़ा लीजिए जितना आपको ज़रूरत लगता है। ये देखिए मैंने साइज को बढ़ा दिया है और अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि WhatsApp का मुझे सात मैसेज अनरीड में है, इसे रीड करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मैसेज मेरा नोटिफिकेशन में दिख रहा था वो अब यहाँ पे पूरा का पूरा दिखने लगा। और अब मैं अपने WhatsApp के सारे मैसेजेस को यहीं से पढ़ सकता हूं। मुझे अब अपना WhatsApp open भी नहीं करना है, ना मैंने read receipt को बंद करा, ना मैंने किसी तरीके से कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल किया, फिर भी मैं अपने WhatsApp के मैसेज को यहाँ से पढ़ सकता हूँ। तो देखा गाइज कितना कमाल का जुगाड़ आप सभी को मैंने बताया। ऐसे ही जुगाड़ मैं आप सभी के लिए लाते रहता हूं, तो वीडियो को एक लाइक करके मुझे भी मोटिवेट करते रहना आप सभी। अगर आप चाहते हैं कि इसका साइज और इंक्रीज करना तो आप कर सकते हैं। यस गाइज, तो बस आप इसे लॉन्ग प्रेस करिए और दूसरे विंडो में इसे शिफ्ट कर दीजिए और शिफ्ट करने के बाद इसे साइज को इंक्रीज कर दीजिए और आपका इतना बड़ा हो जाएगा। एंड देख सकते हैं आप यहाँ से इसे स्क्रॉल करके अपने सारे इनकमिंग मैसेजेस को पढ़ सकते हैं। अगर आप अपना WhatsApp नहीं भी ओपन करेंगे फिर भी आप यहाँ से सब मैसेजेस को रीड कर सकते हैं। तो अब मैं करता क्या हूँ, एक और नया मैसेज को यहाँ पे मैं भेजता हूँ। ये देखिए नोटिफिकेशन में आ गया मेरा मैसेज। आने के बाद यहाँ पे मैं स्क्रॉल अप करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरा मैसेज आ चुका है और मैं यहीं से पढ़ सकता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों जो मेरा last seen था 11 बजे का, वही अभी तक भी है और अभी हो चुका है ग्यारह बज के आठ मिनट। तो इस तरीके से अगर आप अपने WhatsApp के अंदर जुगाड़ लगाएंगे, फ़ोन के अंदर ट्रिक लगाएंगे, तो आप अपने WhatsApp के आने वाले सभी मैसेजेस को बिना अपने WhatsApp को ओपन किए पढ़ सकते हैं।